आप एक एग्जिट पोल है जो मुख्यमंत्री का, उसमें आप सबसे ज्यादा मत प्राप्त कर रहे हैं राजस्थान में, तो ये मुख्यमंत्री का बड़ा चेहरा है, क्या कहते हैं?
अरे हमारे मुख्यमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री, हमारा सब कुछ माननीय प्रधानमंत्री जी हैं और सब उनके मार्गदर्शन में चलेगा और सब उनके देखरेख में और उनके विजन के साथ में हमारा प्रदेश आगे बढ़ेगा।
आपने एक बात कही थी कि बुलडोजर चलेगा, गुंडे भाग जाओ चौबीस घंटे के अंदर, क्या कहेंगे?
अभी आज देख लेना, तीन तारीख के बाद में कोई नजर नहीं आएगा आपको।
राजस्थान में शानदार तरीके से चुनाव जीतने के बाद बीजेपी की मुख्यमंत्री पद के चेहरों को लेकर अब मंथन शुरू हो गया है। राजस्थान में सीएम पद के लिए कई चेहरे रेस में हैं, जिनमें एक नाम तिजारा से चुनाव जीतने वाले महंत baba balaknath का भी है। baba balaknath के समर्थक उन्हें यूपी का योगी आदित्यनाथ भी बुलाते हैं। ऐसे में चुनाव जीतने वाले baba balaknath भी मुख्यमंत्री पद के दावेदारों में शामिल हैं। जब चुनाव नतीजे आने के बाद पत्रकारों ने उनसे मुख्यमंत्री बनने को लेकर सवाल पूछा तो baba balaknath ने कहा, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री, हमारा सब कुछ पीएम नरेंद्र मोदी हैं और सब उनके मार्गदर्शन में चलेगा। उनकी देखरेख में, उनकी विजन के साथ हमारा प्रदेश आगे बढ़ेगा।
आप एक एग्जिट पोल है जो मुख्यमंत्री का, उसमें आप सबसे ज्यादा मत प्राप्त कर रहे हैं राजस्थान में, तो ये मुख्यमंत्री का बड़ा चेहरा है, क्या कहते हैं?
अरे हमारे मुख्यमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री, हमारा सब कुछ माननीय प्रधानमंत्री जी हैं और सब उनके मार्गदर्शन में चलेगा और सब उनके देखरेख में और उनके विजन के साथ में हमारा प्रदेश आगे बढ़ेगा।
आपने एक बात कही थी कि बुलडोजर चलेगा, गुंडे भाग जाओ चौबीस घंटे के अंदर, क्या कहेंगे?
अभी आज देख लेना, तीन तारीख के बाद में कोई नजर नहीं आएगा आपको।
बता दें कि baba balaknath यादव समाज से आते हैं। राजस्थान में ओबीसी होने के कारण सीएम पद की रेस में वो राजकुमारी दिया कुमारी से भी आगे हैं। ऐसा कहा जा रहा है क्योंकि हाल ही में ट्रेंड यही है कि हर पार्टी ओबीसी नेताओं को ही प्रोजेक्ट कर रही है। balaknath का यादव होना उत्तर प्रदेश, बिहार के साथ हरियाणा लोकसभा चुनावों में भी बीजेपी के लिए कारगर हो सकता है। यूपी और बिहार में यादव वोट का बड़ा शेयर है। इस बार के विधानसभा चुनाव में राजस्थान में सनातन धर्म का मुद्दा भी छाया रहा। ऐसे में baba balaknath को कट्टर हिंदुत्ववादी छवि होने का फायदा भी मिल सकता है। फिलहाल आपका baba balaknath के सीएम बनने पर क्या कहना है, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।